दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, मैं हूं पविंदर और स्वागत है आपका मेरे नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में। तो दोस्तों, हम सीख रहे हैं WordPress और दोस्तों लास्ट वीडियो में मैंने आपको आ, सिखाया था कि हम किस तरह से किसी भी पेज को WordPress में होम पेज सेट कर सकते हैं या फ्रंट पेज सेट कर सकते हैं। तो आपको काफ़ी हद तक क्लियर हुआ होगा। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे how to manage comments in WordPress. Comments क्या होते हैं, किस तरह से मैनेज कर सकते हैं हम बैकएंड में एज ए एडमिन अपनी साइट्स के कमेंट को कैसे मैनेज कर सकते हैं, तो वो सब चीज़ें हम आज कवर करेंगे। होप आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ले चलता हूँ वेबसाइट में। यहाँ पे फ्रंट पेज अभी आप देख पा रहे हैं, मैं अभी लॉग्ड इन नहीं हूँ, एक नॉर्मल विजिटर के वे में यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहा हूँ। सबसे पहले देखिए comments होते क्या हैं। comments दोस्तों अलाउ करते हैं किसी भी विजिटर को, वो जब भी किसी साइट में विजिट करता है उसके थ्रू जो है कोई भी विजिटर आपके साथ या किसी दूसरे विजिटर के साथ जो भी यूज़र है उस वेबसाइट में विजिट करता है उसके साथ वो कम्युनिकेट करते हैं by adding their feedback to the to the particular post that you have added, या कोई भी पोस्ट आपने जो लिखी है, कोई भी पोस्ट आपने जो ऐड की है, तो कोई भी विजिटर जो है अपनी फीडबैक, अपनी राय जो है वो comments के थ्रू जो है वहाँ पे देता है, वो आपकी वेबसाइट में ऐड करता है। इसी तरह से ये दूसरे यूज़र्स के लिए भी हेल्पफुल होता है। तो ये सब चीज़ें जो आप कैसे मैनेज करते हैं यही सीखते हैं। तो चलिए जैसे एक नॉर्मल यूज़र की तरह मैं जैसे अपनी साइट में पहले विजिट करता हूँ तो यहाँ पे डिफरेंट सॉर्ट ऑफ आर्टिकल्स यहाँ पे लिखे होंगे मैंने, या कोई भी अपने किसी भी यूज़र ने अपने साइट्स में जो है डिफरेंट आर्टिकल्स लिखे होंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे किसी भी एक आर्टिकल या किसी भी पोस्ट को यहाँ पे रीड करता हूँ, तो अब मैंने इसके बारे में कुछ भी अपनी फीडबैक, अपनी ओपिनियन देनी है, तो मैं नॉर्मली यहाँ पे अपनी फीडबैक या अपनी राय जो है comments के थ्रू यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट WordPress में comments जो है ऑन ही होते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट किसी भी पेज के लिए जो है या पोस्ट के लिए जो है comments ऐड ऑन रहता है, ठीक है। आप वहाँ पे comments ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम इसको बैक एंड से हाइड भी रख सकते हैं। अगर आपको किसी पेज या पोस्ट के लिए नहीं दिखाना है, कमेंट ऐड नहीं करवाना चाहते, तो वो भी आप मैनेज कर सकते हैं। तो वो भी मैं आपको कुछ देर बाद बताता हूँ। लेकिन सबसे पहले जैसे एक इस पोस्ट के रिलेटेड मैंने कुछ अपने थॉट्स यहाँ पे शेयर करने हैं, जैसे एज ए नॉर्मल विजिटर, तो मैं यहाँ पे अपनी जो है सिंपली जो है कुछ भी आपने कमेंट आपने ऐड करना है आप तो दे सकते हैं। This is test post comment Added by such as Aman Thakur, ठीक है। और मैं यहाँ पे सिंपली अपनी जो नॉर्मल ईमेल आप नेम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जो भी एक जो एग्जैक्टली जो आपको एक जो एग्जैक्ट एक प्रॉपर ईमेल एड्रेस है उसके थ्रू जो है आप क्या है कमेंट ऐड कर सकते हैं। ये दो ही रिक्वायर्ड फील्ड है, ये ऑप्शनल है, आप ऐड करना चाहते हो तो ठीक है, नहीं ऐड करना चाहते हो तो ये कंपल्सरी नहीं है। और दूसरा ये ऑप्शन यहाँ पे चेक बॉक्स इसलिए बता रहा है कि इन फ्यूचर अगर आप दोबारा इस वेबसाइट में विजिट करते हो, कमेंट ऐड करना चाहते हो, तो आपको ये ऑप्शंस दोबारा फिलअप ना करना पड़े, तो ये सारी ऑप्शंस क्या करता है ब्राउज़र में सेव करके रखेगा आपकी इन्फो को, ठीक है। तो ये उस चीज़ के लिए है, तो ये भी इतना ज़रूरी नहीं है, किसी थीम में ये अवेलेबल होगा ऑप्शन, किसी में ये नहीं भी होगा आपके लिए, तो ये इतना मायने नहीं रखता है। मेनली है कि आप अपना कमेंट यहाँ पे ऐड करेंगे, नेम और ईमेल, जो वेरीफाइड नेम और ईमेल एड्रेस है वो आप यहाँ पे ऐड करके यहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं कमेंट, जो भी आपका कमेंट है। तो सबसे पहली चीज़ ये क्या है कि ये डायरेक्टली जो है पब्लिश नहीं होते हैं। बैकएंड में ऑप्शन होता है कि पहले एडमिन जो है आपके comments को जो है approve करेगा, उसके बाद ही जो है ये पोस्ट में विजिबल होते हैं, दिखेंगे ये पोस्ट में तभी। तो जैसे अभी यहाँ पे ये दिखा रहा है कि आपका कमेंट कुछ इस तरह से दिखेगा, लेकिन ये तभी दिखेगा जब ये approve होगा, उसके बाद ये चीज़ें यहाँ पे नज़र आएगी। तो बेसिकली इस तरह से जो है कोई भी एक नॉर्मल जो है आपकी इस वेबसाइट में जो है कमेंट ऐड कर सकता है, अपनी किसी भी आर्टिकल से रिलेटेड अपने थॉट्स, अपनी ओपिनियन शेयर कर सकता है। अब बैकएंड में उसको कैसे मैनेज किया जाए, यही चीज़ हम आज देखेंगे। तो जैसे मैं एक नॉर्मल यूज़र ने, जैसे किसी ने भी आपकी वेबसाइट में जो है कमेंट ऐड किया, तो अब जब आप बैकएंड में यहाँ पे अपनी वेबसाइट में विजिट करेंगे तो यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस होंगे, कहाँ पे आप ये comments देख सकते हैं, कहाँ से इनको आप मैनेज कर सकते हैं। सबसे पहले जैसे डैशबोर्ड का ओवरव्यू मैंने दिया था, तो मैंने वहाँ पे बताया था कि यहाँ पे रिसेंट comments में अगर आप यहाँ पे देखेंगे नीचे एक ब्लॉक है, यहाँ पे आपने जो भी रिसेंटली कमेंट ऐड किए होंगे, जो भी यूज़र ने किसी भी जो जिस जिस पोस्ट पे भी ऐड किया होगा, वो डायरेक्टली यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। जो अप्रूवल के लिए पेंडिंग है, ये सारा जो भी एक्शन आप परफॉर्म करना चाहते हो डायरेक्टली यहाँ से approve भी कर सकते हो, रिप्लाई भी ऐड कर सकते हैं, edit भी कर सकते हैं। स्पैम आपको लगता है तो आप उसको स्पैम में भी मार्क एज अ स्पैम कर सकते हैं या ट्रैश इसको डिलीट भी कर सकते हैं। ये भी एक ऑप्शन है। आप यहाँ पे जैसे क्विक आप क्विकली यहाँ पे comments आपने रीड करने तो आप इस सेक्शन में, इस पोर्शन में जाके भी चेक कर सकते हैं। लेकिन आप अगर यहाँ पे देखेंगे डैशबोर्ड में मेन्यू बना है, स्पेसिफिक मेन्यू फॉर comments, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप डिफरेंट टैब्स यहाँ पे देखेंगे टॉप में, यहाँ पे डिफरेंट टैब्स बने हैं, मेन्यूज, ये जो भी comments आपने ऐड किए हैं तो उससे रिलेटेड है। जैसे सारे यहाँ पे एक इस ब्लॉक में दिखेंगे जो स्पेसिफिकली जैसे मैंने ही जो एडमिन है उसने ऐड किए हैं तो वो यहाँ पे सेपरेट टैब में दिख रहे हैं।
पेंडिंग कितने comments हैं वो यहाँ पे लिस्ट आउट हो सकते हैं। आप जो भी चेक करना चाहते हैं, आप देख रहे हैं कि यहाँ पे सारे पेंडिंग comments यहाँ पे दिख रहे हैं। जो अप्रूव्ड हो चुके हैं वो यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। कोई भी स्पैम में या ट्रैश में कोई comments है तो वो यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो बेसिकली आप डायरेक्टली यहाँ पे जा सकते हैं किसी भी comments को जो भी यूज़र ने यहाँ पे ऐड किए हैं। आप यहाँ से अगर आपको लगता है approve करना चाहते हो तो आप यहाँ से ये आपको बेटर लगता है तो आप यहाँ पे approve कर दीजिए, approve हो जाएगा, approve नहीं ये चला जाएगा, यहाँ से स्विच हो जाएगा, ठीक है। और किसी भी कमेंट का जो भी आप अगर रिप्लाई ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, थैंक्स फॉर एडिंग फीडबैक, ठीक है। और आप यहाँ पे रिप्लाई कर देंगे तो ये यूज़र को भी फ्रंट एंड में यहाँ पे दिखेगा। और अगर आपको किसी भी कमेंट में कोई भी आपको लगता है कोई भी चेंजेस करना है तो आप क्विकली यहाँ से उसको edit भी कर सकते हैं और यहाँ से अपडेट कर देंगे तो ये कमेंट अपडेट भी हो जाएगा आपका, ठीक है। और edit करेंगे तो ये पूरा पेज यहाँ पे ओपन कर देता है जहाँ पे आपने जो भी डिटेल आपको लगता है चेंज करना है तो आप अब चेंज कर दीजिए। या यहाँ से आप स्टेटस भी उसका चेंज कर सकते हैं, जो भी जैसा स्टेटस आपने उस कमेंट का सेट करना है, और अपडेट कर दीजिए तो आपका कमेंट उसी हिसाब से जो है अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये डिफरेंट ऑप्शंस हैं जो अवेलेबल होते हैं एज ए एडमिन। जब आप अपनी वेबसाइट में बैकएंड में जाते हैं, जो भी आपके comments आपकी साइट्स में आपके आर्टिकल्स में ऐड हुए होंगे वो सारे आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। डिफरेंट सॉर्ट ऑफ टैब्स यहाँ पे अवेलेबल होते हैं, जो भी आपको लगता है किसी भी तरह से आप किसी भी कमेंट को अनअप्रूव कर दोगे तो वो यहाँ से approve अनअप्रूव हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से अब वो जो चीज़ जो है फ्रंट एंड में ये चीज़ नहीं दिखेगी जो भी कमेंट आपने यहाँ पे रखा है। कहीं पे भी आपने जैसे कोई भी सारे comments यहाँ पे जैसे अप्रूव्ड है या अनअप्रूव्ड है, ठीक है, जैसे अप्रूव्ड है उसमें अनअप्रूव का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे देखिए, ठीक है। ये देखिए आप यहाँ पे डायरेक्टली कर देंगे वो चीज़ वहाँ से हट जाएगी, तो ये आपके पोस्ट आपके आर्टिकल से भी वहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब आप जब तक यहाँ पे उसको approve नहीं कर देते तब तक वो फ्रंट एंड में चीज़ें यहाँ पे नहीं दिखती है, ठीक है। तो यहाँ पे डिफरेंट सॉर्ट ऑफ ऑप्शंस है, चाहे आपने comments को edit करना है, approve करना है, रिप्लाई देना है उसी comments में यूज़र को जो भी आपका साइट का विजिटर है, कोई भी सॉर्ट ऑफ चेंजेस या आप अपडेट्स यहाँ पे चाहते हो तो वो भी यहाँ पे आप कर सकते हो। सो ये डिफरेंट सॉर्ट ऑफ ऑप्शंस है जहाँ पे आप अपने सारे comments को मैनेज कर सकते हैं। एक और बात मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, सपोज दैट आपको किसी एक स्पेसिफिक पेज या स्पेसिफिक पोस्ट से रिलेटेड अगर आपने comments यहाँ पे देखने तो वो आप कैसे चेक कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे तो अब करेंटली अब आप देख पा रहे हैं कि सारे के सारे comments यहाँ पे नज़र आ रहे हैं जितने भी यहाँ पे आपकी वेबसाइट में यहाँ पे ऐड हुए हैं। तो इसके लिए आपके कहाँ जाना है, जैसे पोस्ट से रिलेटेड आपने कोई कमेंट देखना है तो आप पोस्ट में ऑल पोस्ट में चले जाइए। तो जिस भी पोस्ट में यहाँ पे कमेंट आपने चेक करने हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे हाईलाइट भी हो रहा है कि इसमें कितने comments पोस्ट में ऐड हुए हैं। आप डायरेक्टली इस पोस्ट में विजिट कीजिए। edit पे जब यहाँ पे जाएंगे तो आप यहाँ पे डाउन बिलो यहाँ पे ऑप्शंस अगर जैसे यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, ठीक है, यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं, तो ये स्क्रीन ऑप्शंस के बारे में भी मैंने आपको इंट्रोड्यूस करवाया था। यहाँ से आप ऑप्शंस विजिबल आप चेक कर सकते हैं, जो जो चीज़ें आप यहाँ पे दिखाना चाहते हैं वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और सिंपली वो चीज़ें आपके डाउन बिलो स्क्रीन में यहाँ पे नज़र आ जाएंगी, देखिए, ठीक है। और शो comments में यहाँ पे जैसे दिख रहा है जितने भी सारे comments हैं वो यहाँ पे आप यहाँ से भी इनको मैनेज कर सकते हैं। जैसे इस पोस्ट से रिलेटेड ही किसी भी आपको कमेंट को अनअप्रूव करना है या approve करना चाहते हो तो यहाँ से approve हो जाएगा और ये इस पोस्ट में दिख जाएंगे ये comments अब आपको। जैसे मैं यहाँ से विजिट करता हूँ इस पोस्ट में तो ये डाउन बिलो ये देखिए जो जो comments हैं वो यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। अब किसी भी comments को आप यहाँ से अनअप्रूव कर देंगे, ठीक है, तो ये जो है फ्रंट एंड से भी हट जाएगा। जैसे अभी पहले तीन दिख रहे थे, यहाँ पे अब दो ही दिख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे पोस्ट से रिलेटेड भी कमेंट को मैनेज कर सकते हैं डायरेक्टली किसी एक स्पेसिफिक पोस्ट में भी जाके। और दूसरी एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपको आपको लगता है इस पोस्ट में जो है आप चाहते नहीं हो को किसी भी तरह को कोई भी यूज़र जो है comments ऐड कर सके, तो ये भी आप यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं by clicking this one. Allow comments को आप अनचेक कर दीजिए और यहाँ पे पोस्ट को आप अब अपडेट कर दीजिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि अब आपके पास ये कमेंट का ये जो फॉर्म दिख रहा है ना बैकएंड में, यहाँ पे ये देखिए, अब ये फर्दर यहाँ पे नहीं शो होगा किसी भी यूज़र को और यहाँ पे कोई भी कमेंट ऐड नहीं शो होंगे। यहाँ पे दिख रहा है ना comments are closed. अब यहाँ पे कोई भी पर्सन जो है comments नहीं ऐड कर पाएगा इस पोस्ट में। तो इसी तरह से किसी भी पोस्ट के लिए, किसी भी पेज के लिए भी आप डायरेक्टली यहाँ से जाके डिस्कशन, ये जो टैब है ना, ये भी ऑप्शंस आपके पास यहाँ से अवेलेबल हो रहा है। ये देखिए, अगर ये नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ से इसको चेक कर सकते हैं और यहाँ से एक्टिवेट और डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो इस तरह से जो आप पोस्ट में जो है comments को यहाँ से हाइड करवाना चाहते हैं तो हाइड करवा सकते हैं इस फॉर्म को। अगर आप दिखाना चाहते हैं तो ये विजिबल भी हो जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है ब्लॉग पोस्ट में। जब भी आप अपने आर्टिकल्स लिखते हैं तो आपको जैसे कोई भी यूज़र आपके आर्टिकल से रिलेटेड फीडबैक जो है comments के थ्रू ऐड कर सकता है, तो आप कहाँ से मैनेज कर सकते हैं, तो वो सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं जहाँ पे भी आपको चाहिए। जैसे मैंने कहा, अगर आपको क्विकली किसी भी पोस्ट के जैसे रिसेंट comments अपनी साइट्स में देखने हैं तो वो यहाँ पे नज़र आ जाएंगे रिसेंट comments के अंदर। आप यहाँ पे भी पूरे वही ऑप्शंस दिख रहे हैं, जो भी आपको लगता है जो भी चेंजेस करने हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं यहाँ से डायरेक्टली comments को ये देखिए approve भी कर सकता हूँ, ठीक है। ये सारी चीज़ें अगर आपको सारे कंप्लीट वेबसाइट के comments देखने हैं तो वो, वो यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, देखिए, ठीक है। और अगर आपको पेज स्पेसिफिक या पोस्ट स्पेसिफिक कमेंट देखने हैं तो आप वहाँ पे जाइए पेजेस में या पोस्ट में, और जो भी आपको कमेंट यहाँ पे चेक करने हैं आप उस पर edit पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे डाउन बिलो ये ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ से जैसे मैंने बताया आप अलाउ या डिसअलाउ या कर सकते हैं, जिससे कमेंट कोई भी पर्सन आपकी वेबसाइट में ऐड कर सकता है या नहीं भी कर सकता है, ठीक है। तो होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी और हेल्पफुल लगी होगी, तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care, thank you, thanks for watching.
तो दोस्तों इसी तरह की videos को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हर videos की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही वीडियो हम अपलोड करते हैं। Thank you, thanks for watching.